परिचय। वृत्त ज्यामिति के क्षेत्र में एक महत्वपूर्ण आकार है। इन वस्तुओं को देखो। पिज्जा, पहिया, बड़ा चक्र, सिक्का, डिस्क, थाली। ये सभी वृत्त के उदाहरण हैं। आज हम वृत्त और उसकी विशेषताओं का अध्ययन करेंगे। आइए शुरू करें। उद्देश्य। इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएँगे। वृत्त के केंद्र और त्रिज्या को परिभाषित करना, वृत्त के अभ्यंतर और बहिर्भाग को जानना, वृत्त की जीवा और व्यास को जानना, दीर्घ चाप और लघु चाप का वर्णन करना, वृत्त की परिधि को परिभाषित करना, वृत्तखंड और त्रिज्यखंड में विभेद करना, जीवा द्वारा एक बिंदु पर अंतरित कोण का वर्णन करना, केंद्र से जीवा पर लंब खींचना, बराबर जीवाओं और केंद्र से उनकी दूरी को समझना, वृत्त के चाप द्वारा अंतरित कोण का वर्णन करना, चक्रीय चतुर्भुज का वर्णन करना। परिभाषा। इस वृत्त को देखिए। अब वृत्त में इस बिंदु को देखिए। यह एक निश्चित बिंदु है और इसे वृत्त का केंद्र कहते हैं। इस बिंदु से हम त्रिज्या बना सकते हैं। वृत्त के केंद्र को वृत्त के किसी बिंदु से मिलाने वाली रेखा वृत्त की त्रिज्या होती है। इस आकृति में OP त्रिज्या है। अब इस घड़ी को देखिए। यह आकार में गोल है या हम कह सकते हैं कि यह आकार में वृत्ताकार है। वृत्त का अभ्यंतर और बहिर्भाग। वृत्त जिस तल में स्थित होता है उसे तीन भागों में विभाजित करता है: अभ्यंतर, बहिर्भाग और वृत्तीय क्षेत्र। आइए इन्हें एक एक करके देखें। अभ्यंतर। वृत्त के भीतर का क्षेत्र वृत्त का अभ्यंतर कहलाता है। बहिर्भाग। वृत्त के बाहर का क्षेत्र वृत्त का बहिर्भाग कहलाता है। वृत्तीय क्षेत्र। वृत्त और इसका अभ्यंतर क्षेत्र से मिलकर वृत्तीय क्षेत्र बनता है।
जीवा और व्यास। यदि आप वृत्त पर कोई दो बिंदु P और Q लें और उन्हें मिला दें तो रेखाखंड PQ को वृत्त की जीवा कहते हैं। जो जीवा वृत्त के केंद्र से होकर जाती है, उसे वृत्त का व्यास कहते हैं। वृत्त की सबसे बड़ी जीवा उसका व्यास कहलाती है। व्यास वृत्त की सबसे लंबी जीवा होती है और त्रिज्या के दोगुने के बराबर होती है। यहाँ हम देख सकते हैं कि ए पी एक व्यास है। दीर्घ चाप और लघु चाप। इस आकृति को देखिए, यह एक चाप है। एक चाप वृत्त का भाग होता है। या हम कह सकते हैं कि वृत्त के दो बिंदुओं के बीच का टुकड़ा चाप होता है। चाप दो तरह के होते हैं, दीर्घ चाप और लघु चाप। लंबा वाला दीर्घ चाप कहलाता है, यहाँ ए क्यू बी एक दीर्घ चाप है और छोटा वाला लघु चाप कहलाता है। ए बी लघु चाप है। चाप को इस चिन्ह से प्रदर्शित किया जाता है। परिधि, त्रिज्यखंड और वृत्तखंड। किसी वृत्त की परिधि उसकी बाह्य भाग की कुल दूरी होती है। इसे वृत्त का परिमाप कहा जा सकता है। वृत्त के दो मुख्य खंड होते हैं, पिज्जा खंड और वो खंड जो किसी जीवा से बना हो। पिज्जा खंड को वृत्त खंड कहते हैं और जीवा द्वारा बने हुए वृत्त के खंड को वृत्तखंड कहते हैं। त्रिज्य खंड दो प्रकार के होते हैं, लघु त्रिज्य खंड और दीर्घ त्रिज्य खंड। त्रिज्य खंड की ही तरह वृत्तखंड भी दो प्रकार के होते हैं, लघु वृत्तखंड और दीर्घ वृत्तखंड। अब इस वृत्त को देखो, यहाँ दो चाप बराबर हैं, इसलिए ये दोनों अर्धवृत्त हैं। जीवा द्वारा एक बिंदु पर अंतरित कोण। ओ केंद्र वाले एक वृत्त में एक रेखाखंड ए बी और बिंदु सी जो रेखा ए बी पर स्थित ना हो, लीजिए। ए सी और बी सी को मिला दीजिए। यहाँ ए बी एक जीवा है और कोण ए सी बी जीवा ए बी द्वारा अंतरित कोण है तथा कोण ए ओ बी जीवा ए बी द्वारा केंद्र पर अंतरित कोण है। यदि एक वृत्त में बराबर लंबाई की एक या एक से अधिक जीवा खींचकर उनके द्वारा केंद्र पर अंतरित कोणों को मापें तो हम देखेंगे कि उनके द्वारा केंद्र पर अंतरित कोण भी बराबर हैं। इस संबंध से हमें प्रमेय प्राप्त होता है, जिसके अनुसार वृत्त की बराबर जीवाएँ केंद्र पर बराबर कोण अंतरित करती हैं।
प्रमेय। आइए इस प्रमेय को सिद्ध करें। दिया है एक वृत्त जिसका केंद्र O है। इसकी दो बराबर जीवाएँ PQ और RS हैं। सिद्ध करना है कोण POQ बराबर कोण ROS के। उपपत्ति त्रिभुज POQ और ROS में। OP बराबर OR क्योंकि ये दोनों वृत्त की त्रिज्याएँ हैं। OQ बराबर OS ये भी वृत्त की त्रिज्याएँ हैं। PQ बराबर RS दिया है। अतः SSS सर्वांग समता नियम के अनुसार त्रिभुज POQ त्रिभुज ROS के सर्वांग सम है। यह प्रदान करता है कोण POQ बराबर कोण ROS, क्योंकि सर्वांगसम त्रिभुजों के संगत भाग सर्वांगसम होते हैं। अगला प्रमेय उपरोक्त प्रमेय का विलोम है। इसके अनुसार यदि जीवाओं द्वारा वृत्त के केंद्र पर अंतरित कोण बराबर हो तो जीवाएँ भी बराबर होंगी। प्रमेय। आइए अब विलोम को सिद्ध करें। दिया है एक वृत्त जिसका केंद्र O है, इसके दो बराबर कोण POQ और कोण ROS हैं। सिद्ध करना है PQ बराबर RS। उपपत्ति त्रिभुज POQ और ROS में। OP बराबर OR क्योंकि ये दोनों वृत्त की त्रिज्याएँ हैं। OQ बराबर OS ये भी वृत्त की त्रिज्याएँ हैं। कोण POQ बराबर कोण ROS दिया है। इसलिए SAS सर्वांग समता नियम के अनुसार त्रिभुज POQ त्रिभुज ROS के सर्वांग सम है। यह प्रदान करता है PQ बराबर RS क्योंकि सर्वांगसम त्रिभुजों के संगत भाग सर्वांगसम होते हैं। केंद्र से जीवा पर लंब। अगला प्रमेय बताता है कि एक वृत्त के केंद्र से जीवा पर डाला गया लंब जीवा को समद्विविभाजित करता है। इसका विलोम है एक वृत्त के केंद्र से जीवा को समद्विविभाजित करने के लिए खींची गई रेखा जीवा पर लंब होती है। आइए इसे सिद्ध करते हैं। कल्पना कीजिए कि PQ एक वृत्त की जीवा है, जिसका केंद्र O है और O M के मध्य बिंदु से मिला हुआ है।
सिद्ध करना है OM लंबवत है PQ के। उपपत्ति OP और OQ को मिला दीजिए। त्रिभुज OPM और OQM में OP बराबर OQ क्योंकि ये एक ही वृत्त की त्रिज्याएँ हैं। PM बराबर QM क्योंकि ये जीवा का मध्य बिंदु है। OM बराबर OM उभयनिष्ठ। अतः सर्वांग समता नियम के अनुसार त्रिभुज OPM त्रिभुज OQM के सर्वांग सम है। इससे प्राप्त होता है कोण OMP बराबर कोण OMQ बराबर 90 डिग्री, क्योंकि सर्वांग सम त्रिभुजों के संगत भाग सर्वांग सम होते हैं। प्रमेय, यदि हमारे पास तीन असरेखी बिंदु हैं तो इस प्रमेय के अनुसार तीन दिए हुए असरेखी बिंदुओं से होकर जाने वाला एक और केवल एक वृत्त है। रेखा पर लंब। यदि हम PQ और इसके बाहर एक बिंदु R लेते हैं, हम जानते हैं कि रेखा पर अपरिमित संख्या में बिंदु जैसे P1, P2, M, P3 और P4 होते हैं। इन बिंदुओं को बिंदु R से मिला दीजिए। हम देख सकते हैं कि RM PQ पर लंबवत है, फिर PQ की R से दूरी RM है। या हम कह सकते हैं कि किसी बिंदु से किसी रेखा तक की लंबवत दूरी रेखा से बिंदु की दूरी के बराबर होती है। समान जीवाएँ और उनकी केंद्र से दूरियाँ। प्रमेय, वृत्त की समान जीवाएँ केंद्र से समान दूरी पर होती हैं। आइए इसको सिद्ध करें। एक वृत्त की कल्पना करें जिसका केंद्र O है। इसकी समान लंबाई की दो जीवाएँ AB और CD हैं। अब केंद्र से AB और CD लंब खींचिए, जो उन्हें L और M पर प्रतिच्छेद करता है। अतः हमें सिद्ध करना है कि OL बराबर OM, OB और OD को मिला दीजिए। हम जानते हैं कि AB बराबर CD जो कि दिया है, BL बराबर AB बटे दो। केंद्र द्वारा किसी जीवा पर खींचा गया लंब उसे समद्विविभाजित करता है। इसी प्रकार DM बराबर DC बटे दो, अतः BL बराबर DM। त्रिभुज OBL और ODM की कल्पना कीजिए। OB बराबर OD, ये समान वृत्त की त्रिज्याएँ हैं।
बी एल और डी एम सिद्ध हैं। कोण ओ एल बी बराबर कोण ओ एम डी बराबर 90 डिग्री जो कि दिया है। इसलिए सर्वांग समता के नियम एस एस ए द्वारा त्रिभुज ओ बी एल त्रिभुज ओ डी एम के सर्वांग सम है। ये इंगित करता है ओ एल बराबर ओ एम। सर्वांगसम त्रिभुजों के संगत भाग सी पी सी टी। अतः एक वृत्त की समान जीवाएँ केंद्र से समान दूरी पर होती हैं। इस प्रमेय का विलोम कहता है कि एक वृत्त के केंद्र से समान दूरी पर स्थित जीवाओं की लंबाई बराबर होती है। एक वृत्त के चाप द्वारा अंतरित कोण के परिणाम और प्रमेय। एक वृत्त की जीवा और चाप के बीच निम्नलिखित संबंध होता है। यदि वृत्त की दो जीवाएँ बराबर हैं तो उनके संगत चाप सर्वांग सम होंगे। विलोमता, यदि दो चाप बराबर हों तो उनकी संगत जीवाएँ बराबर होती हैं। दूसरा परिणाम यह बताता है कि एक वृत्त के सर्वांगसम चाप यानी समाप चाप केंद्र पर बराबर कोण अंतरित करते हैं। इसका अर्थ है कि एक वृत्त की जीवा द्वारा केंद्र पर अंतरित कोण उस जीवा के संगत चाप द्वारा केंद्र पर अंतरित कोण के बराबर होता है। एक चाप द्वारा वृत्त के केंद्र पर अंतरित कोण और वृत्त के एक बिंदु के बीच संबंध। ओ केंद्र वाला एक वृत्त खींचिए। कल्पना कीजिए कि पी ए क्यू एक चाप है और पी वृत्त का कोई बिंदु है। यदि हम केंद्रीय कोण पी ओ क्यू और चाप द्वारा वृत्त के शेष भाग पर बनाया गया कोण पी बी क्यू मापें तो हम देखते हैं कि कोण पी ओ क्यू बराबर दो कोण पी बी क्यू। इस गतिविधि से हमें प्रमेय प्राप्त हुआ। प्रमेय, किसी चाप द्वारा केंद्र पर अंतरित कोण वृत्त के शेष भाग के किसी बिंदु पर अंतरित कोण का दुगना होता है। आइए इसे सिद्ध करते हैं। दिया है ओ केंद्र वाले वृत्त का चाप ए बी केंद्र पर कोण ए ओ बी अंतरित करता है और शेष भाग के बिंदु पी पर कोण ए पी बी अंतरित करता है। कोण ए ओ बी बराबर दो कोण ए पी बी सिद्ध करने के लिए दिए गए समीकरण में स्पष्टता हमारे पास तीन स्थितियाँ हैं। स्थिति एक, ए बी एक लघु चाप है। स्थिति दो, ए बी एक अर्धवृत्त है। स्थिति तीन, ए बी एक दीर्घ चाप है।
रचना PO को मिलाइए और इसे बिंदु Q तक बढ़ाइए। उपपत्ति, याद कीजिए कि एक त्रिभुज का बहिष्कोण उसके दो संगत सम्मुख अंतःकोणों के योग के बराबर होता है। अतः हमारे पास है कोण QOB बराबर है कोण OPB जमा PBO के। समीकरण एक, त्रिभुज OPB को ध्यान में रखते हुए कोण AOQ बराबर है कोण APO जमा PAO के। समीकरण दो, त्रिभुज APO को ध्यान में रखते हुए साथ ही OB बराबर OP, ये एक वृत्त की त्रिज्याएं हैं, जिसका तात्पर्य है कि कोण OPB बराबर है कोण PBO के और OA बराबर OP, ये एक वृत्त की त्रिज्याएं हैं, जिसका तात्पर्य है कि कोण APO बराबर है कोण PAO। इस प्रकार समीकरण एक और समीकरण दो को कम करने पर कोण QOB बराबर है दो कोण OPB, समीकरण तीन। कोण AOQ बराबर है दो कोण APO, समीकरण चार। समीकरण तीन और चार को जोड़ने पर हमें प्राप्त होता है कोण AOQ जमा कोण QOB बराबर है दो कोण APO जमा कोण OPB, जिसका तात्पर्य है कि कोण AOB बराबर दो कोण APB। स्थिति तीन के अनुसार प्रतिवर्ती कोण AOB बराबर है दो कोण APB। इस प्रकार यह सिद्ध हुआ। अर्धवृत्त का कोण। प्रमेय, अर्धवृत्त का कोण समकोण होता है। मान लीजिए O केंद्र का एक वृत्त है। एक अर्धवृत्त PAQ और इसके चिन्हित कोण PBQ की कल्पना कीजिए। दो कोण PBQ बराबर कोण POQ, क्योंकि हम जानते हैं कि एक वृत्त की जीवा द्वारा केंद्र पर अंतरित कोण उस जीवा के संगत चाप द्वारा केंद्र पर अंतरित कोण के बराबर होता है। लेकिन कोण POQ बराबर 180 डिग्री, क्योंकि PQ वृत्त का व्यास है। दो कोण PBQ बराबर 180 डिग्री, कोण PBQ बराबर 90 डिग्री।
समान वृत्तखंड के कोण। प्रमेय, वृत्त के एक वृत्तखंड के कोण बराबर होते हैं। दिया है ओ केंद्र वाला एक वृत्त और जीवा PQ या चाप POQ से एक ही वृत्तखंड में अंतरित कोण PRQ और कोण PSQ। सिद्ध करना है कोण PRQ बराबर कोण PSQ। रचना OP और OQ को मिलाइए। उपपत्ति, चूँकि वृत्त की जीवा द्वारा केंद्र पर अंतरित कोण उस जीवा के संगत चाप द्वारा केंद्र पर अंतरित कोण के बराबर होता है, इसलिए हमारे पास है कोण POQ बराबर दो कोण PRQ, इसे एक के रूप में चिन्हित कीजिए, और कोण POQ बराबर दो कोण PSQ, इसे दो के रूप में चिन्हित कीजिए। एक और दो से हमें प्राप्त होता है दो कोण PRQ बराबर दो कोण PSQ, कोण PRQ बराबर कोण PSQ। चक्रीय चतुर्भुज। यदि किसी चतुर्भुज के चारों शीर्षों से होकर जाने वाला एक वृत्त हो तो उसे चक्रीय चतुर्भुज कहते हैं। इस आकृति में PQRS एक चक्रीय चतुर्भुज है। प्रमेय, चक्रीय चतुर्भुज के सम्मुख कोणों के प्रत्येक युग्म का योग 180 डिग्री होता है। दिया है एक चक्रीय चतुर्भुज ABCD। सिद्ध करना है कोण BAD जमा कोण BCD बराबर कोण ABC जमा कोण ADC बराबर 180 डिग्री। रचना AC और DB खींचिए। उपपत्ति कोण ACB बराबर कोण ADB और कोण BAC बराबर कोण BDC। क्योंकि ये एक ही वृत्तखंड के कोण हैं, इसलिए कोण ACB जमा कोण BAC बराबर कोण ADB जमा कोण BDC बराबर कोण ADC। कोण ABC को दोनों सिरों पर जोड़ने से हमें प्राप्त होता है कोण ACB जमा कोण BAC जमा कोण ABC बराबर कोण ADC जमा कोण ABC, लेकिन कोण ACB जमा कोण BAC जमा कोण ABC बराबर 180 डिग्री, क्योंकि एक त्रिभुज के कोणों का योग होता है 180 डिग्री।
इसलिए कोण ADC जमा कोण ABC बराबर 180 डिग्री। इसलिए कोण BAD जमा कोण BCD बराबर 360 डिग्री घटा कोण ADC जमा कोण ABC बराबर 180 डिग्री। इस प्रकार यह सिद्ध हुआ। इस प्रमेय का विलोम भी सत्य है, जिसके अनुसार यदि किसी चतुर्भुज के सम्मुख कोणों के एक युग्म का योग 180 डिग्री हो तो चतुर्भुज चक्रीय होता है। क्या आप जानते हैं? वृत्त केवल एक पक्षीय आकार वाला क्षेत्र होता है। एक सीधी रेखा अपरिमित क्षेत्र वाला एक वृत्त होती है। वृत्त में कोई कोण नहीं होता। एक वृत्त में सममिति रेखाओं की अपरिमित संख्या होती है। सारांश। आइए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएँ। एक वृत्त किसी तल के उन सभी बिंदुओं का समूह होता है जो तल के एक स्थिर बिंदु से समान दूरी पर हों। एक वृत्त की बराबर जीवाएँ केंद्र पर बराबर कोण अंतरित करती हैं। यदि किसी वृत्त की दो जीवाएँ केंद्र पर बराबर कोण अंतरित करें तो जीवाएँ बराबर होती हैं। किसी वृत्त के केंद्र से किसी जीवा पर डाला गया लंब उसे समद्विभाजित करता है। केंद्र से होकर जाने वाली और किसी जीवा को समद्विभाजित करने वाली रेखा जीवा पर लंब होती है। एक वृत्त के केंद्र से समान दूरी पर स्थित जीवाएँ बराबर होती हैं। एक वृत्त के केंद्र से समान दूरी पर स्थित चाप बराबर होते हैं। तीन असरेखीय बिंदुओं से जाने वाला एक और केवल एक वृत्त होता है। किसी वृत्त के सर्वांग समचाप केंद्र पर बराबर कोण अंतरित करते हैं। किसी चाप द्वारा केंद्र पर अंतरित कोण उसके द्वारा वृत्त के शेष भाग के किसी बिंदु पर अंतरित कोण का दुगना होता है। एक वृत्त खंड में बने कोण बराबर होते हैं। अर्धवृत्त का कोण समकोण होता है। चक्रीय चतुर्भुज के सम्मुख कोणों के प्रत्येक युग्म का योग 180 डिग्री होता है। यदि किसी चतुर्भुज के सम्मुख कोणों के किसी एक युग्म का योग 180 डिग्री हो तो चतुर्भुज चक्रीय होता है।